तो असलाम अलेकुम गाइस कैसे हैं आप सभी लोग और आप देख रहे हैं इंट्रेस्टिंग चैनल तुर्क कैस विलिज व्लोग तो गाइस वन मिनिट चाड़ है अभी हमारी तब पतंग नीचे जा रही थी और हमारी पतंग वह उड़ रही है अभी थोड़ा सा मैं इसको अभी नीचे उता रहा हूं बतंग को और मैंने शूट नहीं किया था तो वह भाई अभी यार बिल्कुल भी हवा नहीं लग रही है हमारा पतंग जो है वह काइट वह जो रही तो गाइस अभी हाई यार उसको बीच यह पर प्रच वह रहा वह पर यह पर मैं प्रच भी नीचे उता लेता हूं चलो अभी हम अपनी जो यह वह पतंग है वह उतार रहे हैं तो क्योंकि आपी मज़ा नहीं आना है और दूप बहुत ज्यादा है तो इस कारम से थोड़े गर में बैठते हैं रेश्ट करते हैं अभी जश्ट नौ मैंने उड़ाया है और वो दिखाई है भाई साहब उनकी पतंग दिखाई है उनकी पतंग आरे भाई अब ख़या है अब है फिर्फ यह जाने वाली है और यह क्वारी तो स्टिल है और वो उड़ रही है और यह इसकी पतंग इसकी क्योंकि इससे संभाली नहीं जा रही है और उनलोगों नहीं प्योटाई आई है और वो भी ऊतार रहे हैं मतलब है तु मैं नहीं कुछ दिखना है और मैंने संग्लासिस लगाए हैं और यह देखिए आप और यह भी उड़ा रहे है यहां पर पतंग और इससे मतलब काबु नहीं हो रहे हैं और अभी विस्टिल अलाई है मतलब यह उड़ रही है और यह रही इसकी फिर की और पतंग वह रही अपनी उड़ रही है और तो गाइस अभी तो एसा कोछ सीन है और इसको मेरे को यह देखिए इन नो इन लोगों ने भी पतंग उतार लिये और भैज भी यहां पर उड़ा इसको यहां पर अभी हमारी पतंग जो है वो नीचे उतर रही है हराम आवारां से तो एक पतंग तो है वहां पर फसी हुई है अगर आप देख सकते हो तो वह बीश्की है इस से उड़ती नहीं और यह अपने अपने उड़ाता है माला अभी तो अच्छी उड़ रही थी इ लेकिन अभी उतार रहा है नीचे तो इसका रण से अभी इसकी सही उड़ रही है तो इसको मैं पूछ लेता हूं पैज अपैज उड़ाई ये तो टील डील डेल इसके पास मलवदरी नहीं है ऐसी वड़ाने को इसकाराण से वह डील नहीं दे रहा है मैरे पास थोड़ी जा पी पड़ी है और मैंनेजी वह बोल यह तू छोड मैं नहीं छोड़ोंगा क्यों मेरे पतंग तो अन्न काबू हो गई है कहा कहा पर जा रही है और वो खेचा जा रहा है मतलब पता नहीं चला है उसको कोई नहीं सो मैं पूरे आउटफिट से आया था सुस्पूस पैन कर रहा था क्योंकि ये चाथ जो हमारी पूरी गंदी हुई पड़ी है चला अभी उडाते हैं इसको उडाने दे दिया आए अभी अभी हमारी पतंग वो उड़ा यह मुझे लगा कि घया चाड़ा जाए नहीं जाए लेकिन फिर भी मिरेको उतारना पड़ेगा क्यूंकि मूंद जाना है नीचे मतलब और मैंने इंट्रो भी नहीं किया इस व्लॉग का सो कोई नहीं हम कर लेंगे अपने आप ही कुछ एक्जस्मेंट और पहली पहली बार जब मैंने यह उडाया तब तो यह तूट गया और मैंने एक आइडिया लगाया है और अभी साम का टाइम हो गया है और मैंने एक मलब उपर से मलब पतंग लगा दि दिखाए और अपनी पतंग जो है वह है यहां पर इस स्टेज पर और गाइस अभी आपको उपर चड़कर भी दिखा देता हूं छत पर और मैंने इसको बांदा हुआ है और कहा गई यह पतंग यह रही यहां से बांदी हुई है अब आटोमेटिक पूरा शिस्टम किया हुआ है मैंने और चलो अभी बेहन नीचे उतरते है और आप मैंना ने जा रहा हूं तो मैंना हो लूँगा और गाइस यह देखिए हाई आटोमेटिक आटोमेटिक है भाई साब ऑटोम आप मैंने पहली बार ही लगाया है और जाइस तो आज के लिए बास इस था अगर आप मारे यज चल पर पर नहीं तो हमारे यूटे चैनल को सब्सक्राइब करिए लाइक करें और शेर करें चाहिए बास आए और यह देखिए मेरी खुशी का अलग ही लावल है बाइस आप जान लगाया यार दिखना एदाय यहां से चा रही है पूरी की पूरी और रुक रही है वहाँ पर आप शुआ भी दिखा यह रहा आप यह जिए आप आइफॉन का कैमरा भी कहना पड़ेगा यह देखिये कहां पर पहुंच आ है भाई सब और सो गाइस अगर आप हमार्य तो आज के लिए बाद नहीं तेल देन बाइबार